दोस्तों नमस्कार, जनरल इस्टडीज में आपका स्वागत है आज के लेक्चर में हम कमिशन्स के बारे में अध्यन करेंगे जो आयोग और संस्थाएं भारत की प्रमुक रूप से कारेरत हैं इस समय उनके बारे में हम जानेंगे, तो चले इस रूप करते हैं सबसे पहले हम इनके टाइप्स के बारे में जान लेते हैं कितने परकार के टाइप्स होते हैं, किस तरह की संस्थाएं होते हैं तो इसमें पहले आता है कंस्टिटूशनल कंस्टिटूशनल या सम्मेधानिक संस्थाएं वह होती हैं जो कि सम्मिधान द्वारा बनाई गई होती है या सम्मिधान द्वारा उसमें चेंज किया जाता है कि इस संस्था में वो सम्मिधानिक संस्थाइं कहलाती है दूसरा होता है इस्टेच्वरी बॉड़ी जिसे हम सामवेथिक संस्था कहते हैं यह बहुत संस्ठाइं होती हैं जो कि Parliament यदा संसत द्वारा ACT पारित करे और अधिनियम पारित करके बनाई जाता है जिसनला होता एड़वाईजरी या संस्ठाइं मुख्यरूप से मिनिस्ट्रीर्ज और जो पार्टीज है उनको guarantees या सलाह देने के लिए बनाई जाती है इसलिए इसको जो है समन्वाइकारी संस्था कहते हैं Executive Body Executive Body में अक्सर जो है President, Vice President और Cabinet के Ministers होते हैं उनको Executive Body कहते हैं या कारेकारी संस्था कहते हैं Next है National Law Commission 1834 यानि कि राष्ट्री ये विधी आयोग 1834 इसके स्थापना 1834 में की गई थी Law Commission of India is Executive Body and is Constituted by a Constitution of the Government of India Ministry of Law and Justice Department of Legal Affairs यानि की राष्ट्री ये विधी आयोग एक कारेकारी संस्था है और इसके स्थापना 1834 में भारत सरकार के एक notification के द्वारा यानि की एक्ट के द्वारा की गई थी जो की Department of Legal Affairs के अंतरगत कारे करता है इस समय बाइसवा विधी आयोग चल लहा है 22nd Commission चल लहा है इसके Chairperson या अध्यच कौन है? रितू राज अवस्ती इसके Currently में अध्यच है करते हैं महालेखा की संस्था है इसको जो है अनुचीद 148 के तहत बनाए गया था और यह एक Constitutional Body है समयधानिक संस्था है समयधानिक संस्था है इसके अध्यच कौन है? G.C. मुर्मू काई Comptroller and Auditor General कौन है? G.C. मुर्मू Next है Union Public Service Commission 1926 संग लोक सेवायोग संग लोक सेवायोग के स्थपना 1 October 1926 में की गई थी इसके जो की Chairmanship थे उस टाइम Ross Barker के Chairmanship में की गई थी यह भारतिय समयधान के अनुच्छेद 315 से 323 के बीच में आता है यह एक Constitutional Body है समयधानीक संस्था है और इसके अध्याचीश समय कौन है Chairperson Dr. Manoj Sinha यह Manoj Soni, sorry Manoj Soni Election Commission of India 1950 भारत का निर्वाचनायोग, भारत का निर्वाचनायोग के स्थापना 1950 में की गई थी और यह एक समयधानीक संस्था है Constitutional Body है, निर्वाचनायोग का मुख्यकार भारत में चुनाओ को regulate करना है या इनका जो है क्रियानवयन करना है, जो लोकसभा, राज्यसभा, प्रेसिडेंट, वाइस प्रेसिडेंट या राज्य की जो विधान सभाएं हैं, उनका उनके चुनाओ का जो है क्रियानवयन, भ राजी कुमार या Election Commissioner हमीने कह सकते हैं, इसमें दो और मेंबर है, सुसील चंद्र एंड सुनील अरोर, Finance Commission 1951, विध आयोग जिसके स्थापना 1951 में की गए थी, यह एक समयधानिक संस्ता है Constitutional Body की, और या भारती समयधान के अनुछीद 280 के अंतरगत आता है, पहला Finance Commission 1951 में ब इसके सिंग इसके अध्यच है, इसके सेकरेटरी अर्विंद मेहता है, और इसके अन्य मेंबर है, नेक्स्ट है, डेलिमीटेशन कमिशन और 1952 परिसीमन आयोग, परिसीमन आयोग भारत के एक अधिनियम के द्वारा बनाए गया है, जो की एक स्टेच्वरी बोडी है, यानि कि सामविधिक संस्ता है, सामविधिक, परिसीमन आयोग हाल के सेंसस के अधार पे, यानि कि जनगर्णा के अधार पे, जो असेंबली या लोकसभा के जो कॉंसेट्योंसी होते हैं, जो निर्वाचन छेत्र होते हैं, उनका छेत्र निर्धारित करता है, जनगर्णा के अधा और यह अनुछेद 344 के अंतरगत बनाया गया है जो कि जून साथ 1905 में बना और यह एक समयधानिक संस्ता है क्योंकि समयधान के द्वारा यह निर्मित होता है इसका चेयरमैन हमेशा से ही ग्रिह मंतरी होता है जो भी भारत का ग्रिह मंतरी है तत काल में वह इसका चेयरमैन यह अध्यच होता है इस समयमित साहिस के अध्यच है जोर्नल काउंसिल 1956 या छेत्रिय परिशत इसके अपना 1956 में की गई थी जोर्नल काउंसिल और मेड अप आफ दे स्टेट्स आउ इंडिया यानि कि भारत में छेत्रिय परिशत को जोन के हिसाब से बनाये गया है जिसमें North Zone, Northern Zone, Central Zone, Western Zone और Southern Zone, Eastern Zone और North Eastern Zone ये State Reorganization Act 1956 के तहत बनाये गया था यह एक Advisory Body है यानि कि सलाहकारी संस्ता है सलाहकारी संस्ता है इसका अध्यच Union Home Minister यानि कि अमित साच टाइम इसके अध्यच है नेक्स्ट है National Integration Council 1961, राश्ट्री एक्ता परिशद 1961, राश्ट्री एक्ता परिशद को प्राइम मिनिस्टर जवारलाल नहरू ने, प्रधामति जवारलाल नहरू ने 1961 में एक प्रिस काउंफरेंस के माध्यम से इसको बनाया था, और इसका मेन परपस था, प्राब्लम्स को सॉल करना जो कि भारत की अन्य छेत्रों में थी, जैसे कि जो अन्य भारत में कई राज्य हैं, उन छेत्रों को एक साथ संबद्ध करके साथ में चलाना, ये मेन इसका कार्य है, और यह है cooperative body, यानि कि समन्वय कारी संस्था है, समन्वय कारी संस्था, ठीक है, इसका head या अध्यच PM होता है, जो भी ततकाल में PM हो, इस समय नरेंद्र मोदी हैं इसके अध्यच, नेक्स्ट है Central Vigilance Commission 1964, केंद्रिय सतरक्ता आयो, केंद्रिय सतरक्ता आयो के स्थापना, भारत सरकार के एक सामवेधिक body के रूप में, सामवेधिक संस्था के रूप में 1964 की गई थी, क्योंकि भारत संसत के द्वारा एक अधिनियम के द्वारा पारिद करके बनाया गया था, अंतराजिय परिश्ट के स्थापना भारतिय समयधान के अनुछी 263 के तहत की गई है, यानि कि यह भारतिय समयधान के द्वारा बनाया गया है, तो यह एक समयधानिक संस्था है, constitutional body है, इसके members होते हैं, next है National Women's Commission 1992, राष्ट्रिय महिला आयोग 1992, राष्ट्रिय महिला आयोग की स्थापना 1992 में की गये थी, या एक सामविधिक निकाय है, यानि कि भारतिय संसत द्वारा एक अधिनियम पारिद करके इसको बनाया गया है, इसका मुख्यकार महिलाओं के अधिकार और उनकी सुरच्छा के लिए कारे करना है, या उनके इंट्रेस्ट को प्रमोट करना इस आयोग का मुख्यकार कहा जा सकता है, National Commission for Backward Classes 1993, राष्ट्रिय ये पिछड़ा वर्ग आयोग के अस्थापना 1993 में की गई थी, OBC, Other Backward Classes अस्थापना 1993 में की गई थी, जिसे Constitution Act 2018 के तहद बनाए गया था, और 102 Amendment के तहद इसको समयधानिक इस्थिती परदान की गई है, जिसमें भारतिय समयधान के आठकल 328B में इसको रखा गया है, OBC का आयोग किसमे है, 328B में इसको रखा गया है, इसका मुख्यकार पिछड़ा वर्ग का Participation है, Social Economic Development में, यह इसका मुख्यकार्य है, इसके वर्तमान में अध्यच है, हंसराज, गंगा, राम, अहीर, इसके वर्तमान, चेर्मेन या अध्यच है Next है, National Commission for Minorities, 1993 में यह बनाए गया था, राष्ट्री अलपसंख्यक आयोग, राष्ट्री अलपसंख्यक आयोग किस्थापना National Commission for Minorities Act, 1992 के तहत की गई थी, एक अधिनियम के दोरा की गई थी, इसलिए यह इस्टेच्वरी बॉड़ी है, यानि कि सामविधिक सुंस्ता है सामविधिक सुंस्ता है, इसमें मुख्य रूप से छे रिलिजन्स हैं, या छे समुदाए हैं इसमें मुस्लिम्स हैं, क्रिस्चन्स हैं, जैन्स हैं, सिक्स हैं, और बुधिष्ट भी हैं, और पार्सी हैं, या भारत के गजट में दिया गया था इसमें जैन्स को 2014 में समलित किया गया है 2014 में जैन्स को समलित किया गया है इसके पहले सिर्फ पांच ही थे स्टार्टिंग में इसके वर्तमान में अध्यच है इकबाल सिंग लालपुरा इसके वर्तमान में चेर्मेन अध्यच है Next है National Human Rights Commission 1993 राष्टिय मानव अधिकार आयोग 1993 राष्टिय मानव अधिकार आयोग के स्थापना Protection of Human Rights Act 1993 के तहत की गई थी Human Rights का मुख्यकार मानव अधिकारों की रच्छा करना है इनके Life, Liberty, Equality and Dignity की रच्छा करना Human Rights Commission का मुख्यकार है यह एक सामविधिक सुंसता है Statuary Body है इसके अध्यच है Justice Aarun Kumar Misra इसके अध्यच है Justice Aarun Kumar Misra Next है National Commission for SCST याने की National Commission for Schedule Cast and Schedule Tribe इसके स्थापना की गई थी 2004 में राष्टिय अनुसुचिज जाती और जन जाती आयोग के स्थापना 89th Amendment Act 2003 के तहत की गई है जो कि भारतिय सम्विधान के अनुचेद 338E में आता है SC और ST यह एक सम्विधानिक संस्ता है Constitutional Body है परतमान में अनुसुचिज जन जाती यानि की National Commission for Schedule Tribe के अध्यच है कुमभा मनूज कुमार और अनुसुचिज जन जाती यानि की National Commission for Schedule कास्ट के अध्यच है विजे सांपला Central Information Commission 2005 केंदरी सूचना आयोग 2005 जिसे हम सूचना आयोग भी कहते हैं केंदरी सूचना आयोग के स्थपना Right to Information Act 2005 के तहत की गई है इसका मुख्यकारे सूचनाय परदान करना है Individuals को जो कि और कहीं और किसी संस्था से यानि कि जो सेंट्रल और स्टेट लेवल पर संस्था है वहां से सूचना ना प्राफ्त कर पाएं तो इसके लिए यह मुख्यरूप से संस्था कारेकारी है और यह एक सामवेथिक संस्था है Statuary Body है इसके वर्तमान में चेर्मैन है यस वर्धन कुमार सिन्हा Next है National Commission for Protection of Child Rights यह सबना 2007 में की गई थी राश्ट्री यह बाल अधिकार दिवस Child Rights Act इसके असबना Child Rights Act के तहट 2005 में की गई 2005 में जो यह Child Rights Act है यह संस्था द्वारा लाए गया था इसको मुख्य रूप से पारित किया गया था 2007 में यह एक सामवेधिक संस्था है Statuary Body परतमान में इसके अध्यच है चेर्मैन है प्रियंक कानून गो Next है National Green Tribunal इसके सबना 2010 में की गई थी राश्टी हरित अधिकरण और यह Green Tribunal Act 2010 के तहट संसत द्वारा एक अधिनियम बना के पारित किया गया था यह मुख्य रूप से Environmental Protection के लिए कारे करता है और Natural Resources को ध्यान में रखके यह कारे करता है एक सामवेधिक संस्था है Statuary Body है इसके प्रिजेंट में वरतमान में इसके चेर्मैन है Justice Others कुमार गोयल Justice Others कुमार कोयल Next है नीती आयोग 2015 नीती आयोग जिसे हम National Institute for Transforming India के नाम से जानते हैं या एक Public Policy Think Tank है जो कि Government of India के लिए बनाई गई है यानि कि इससे पहले एक संस्थाकारे करती थी जिसे हम Planning Commission योजना आयोग के नाम से जानते हैं उसकी जगह पर NDA Government द्वारा नीती आयोग के स्थापना की गई थी 2015 में एक जनवरी 2015 में इसके स्थापना की गई थी इसके Vice Chairman है सुमन बेरी ठीक है इसका Chairman मुख्यरूप से PM होता है और Vice Chairman सुमन बेरी है ठीक है यह एक Executive Body है कारेकारी संस्था है इसमें की कारेकारी संस्था है इसमें President, Vice President, Prime Minister और Cabinet Ministers भी सामिल होते हैं Thank you guys for watching this video